हेलो फ्रेंड मेरा नाम इमरान और आज इस वीडियो मताने वाला हूँ कि अगर आप एक यूटूबर हैं और आपका यूटूब चैनल जो है मोनेटाइज हो गया है और आपको अपना यूटूब चैनल अपने बैंक अकाउंट से जोड़ना चाहते हैं तो किस तरह से सबसे पहले तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो कुरूम ब्राउजर को ओपन कर लेना है यहां पर आपको सर्च करना है एडसेस लोगिन यहां पर लिखाओ मैं इसको क्लिक कर देता हूं यहां पर फर्स्ट वाले पर लिखा हुआ है साइन गूगल एडसेस इस पी क्ल करना है तो मैं भी वाला चूच कर लेता हूं तो आप देख सकते हैं यह एडसेस नहीं पर ओपन हो चुका है आपको यहां पर ऊपर तीन डॉट दिख जाएगा उस पर क्लिक करना है यहां पर लिखा हुआ डेक्स्ट आप साइट इस पर क्लिक कर देना है फिर इस तरह से य अब क्लिक करना हैं अब नीचे यहां पर लिखा हुआ पेमेंट इस की ज़िक करना है और इसको लिखा हुआ हओ पे एक बुलू कर लिखा हुआ एड़ पेमेंट मेफ़ोड इस पर किलिक करना है फिर इस तरह से यहां पर फर्स्ट में लिखा हुआ एड़ नियू ट्रासफर डीटियल तो यहां पर फिर यहां पर पुरण दाता हूं फिर आगे आपको दिखाता हूं तो first में लिखा हुआ है beneficiary ID यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं डालना है यहाँ पर आप गलती ना करें कि पहले में ही लोग अपना नाम डाल देते हैं तो यहाँ पर आपको first में कुछ भी नहीं डालना है उसमें छोड़ देना है और जो नीचे लिखा हुआ है name on bank account तो यहाँ पर आपको अपना bank account में जो भी आपका name है यहाँ पर डाल देना है तो यहाँ पर मैं अपना जो भी नाम है यहाँ पर bank account का है वो डाल देता हूँ आपको कोई भी spelling गलती नहीं करनी है आपको आराम से ध्यान से इसो करना है तक कि कोई गलती ना जो कोई भी नाम में spelling जो है छोटे में जो लिखा हुआ है छोटे में लिखना है यानि small में capital में जो भी लिखा हुआ है इस बात कर ध्यान देना है तो first में यहाँ पर नाम डाल देना है नीचे लिखा हुआ है bank name तो यहाँ पर bank name डालना है यानि first में आज आप अपना name डालेंगे जो आपका bank account का जो name है वो डालना है और नीचे bank name डालना है और उसके नीचे लिखा हुआ है swift code तो आपको अपना bank का जो swift code है वो निकाल लेना है Google से निकाल सकते हैं या फिर अपने bank account के जो manager होते हैं उन से पूछ लेना भी आपको दे देंगे तो यह IBM नमबर यहाँ पर पूरा आ चुका है अब नीचे री लिखा हुए है री टाइप IBM नमबर तो वापस वही वाला IBM नमबर आपको नीचे भी डाल देना है तो आप देख सकते हैं यह IBM नमबर दोनों पूरा हो चुका है आपको नीचे लिखाना यहाँ पर लिखा हुए SEO तो इस पर आपको किलिक कर देना है थोड़ा से इंतिदार करें तो आप देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है Google Payment और नीचे लिखा हुआ है Google AdSense Primary Payment Method तो आप देख सकते हैं यह चेंज हो चुका है तो इस तरह से आप भी अपना Bank Account लिंक कर सकते हैं अपने YouTube चैनल से तो बस यह था आज की वीडियो में तो यह वीडियो पसंदा तो लाइक करें और आपको नेक्स्ट वीडियो की स्टाफिक पर चाहिए आप मुझे कमेंट में ज़रू बताएं Thank you for watching this video